आपो लोग सुनने छा 90.4 कुमावाणी आपन रेडियो आपन बात तो दोस्तो इस वक्त आप सुन रहे हैं रेडियो कुमावाणी 90.4 में कहाट सामुदाइक रेडियो आपन रेडियो आपन बात और मैं हूँ आपकी रेडियो साथी हेमा हमारे साथ में जुड़ने वाली हैं अभी अलमोरा से मंजू और अलमोरा के द्वाराहाट कजबे में रहने वाली मंजू रोतेला साह को साल 2019 में कोलकाता में बेस्ट अपकमिंग आर्टिस्ट का अवार्ड मिला और ये अवार्ड उन्हें इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस सबसे पहले हम आपके बारे में जानना चाहेंगे मंजु जी तो आप क्या करती है और थोड़ा सा अपने बारे में बताईए सबसे बताईए, पैनी जो होता है जिसको हम ताईए चिरे से उससे कारी करना कारे हैं कि जित दंगलों में लगना क्म हो सके तो उसे महिलां को रोजगार का सादर में मिले तो उसके लिए हम सावरपोर्ट, पैनिस्टेंड, बासकेट, मैठेट इस तरह की चीज़े बना रही है तो ये जो आइडिया है ये आइडिया कहां से आया आपके पास ये कैसे लगा आपको कि ये चीज़े हमको करनी चाहिए पिरूल तो पहले से ही था यहां जंगलों में जब मेरी शादी हुई थी तो उस ताइम मेरी मम्मी एक पिरूल का बना हुआ चोटा सा बासकेट घर में लिखिया थी तो मैंने बेखा कि बहुत से आकर सक वो लगा तो मैंने मम्मी से विशे कि मतलब ये किसने बनाया तो उनने का कि मौतीगी लड़की ने ये चीज़ बनाई है तो मैं उससे सीचने के लिए वहां पर गई तो उसे में मतलब बहुत अधिक प्रभावी थी तो बलकि मेरा पेपर भी था तो मैं पेपर अपने छोड़ गये था इस प्रीडोल के पीके तो मैंने कि क्योंने इस काम को आगे बढ़ाए जाए जाए तो गौरी संकर कांडपाल जी है CCIT के उनने फोर्ट किया कि तुम लो काफी अधिक प्रोट्रेश किया कि तुम इसमें और कर सकती है और वैकर कर सकती हो तो हम तब से कंटिनू इस कारी को कर रहे हैं बिल्कुल तो अभी तक आप कितने महलाओं को सांस लेके काम कर रहे हैं या इंडिविजॉल ब्यक्तिगत रूप में कर रही हैं अभी अभी में महलाओं को एक मेरी ननद है मुझ बजीर है बिल्कुल ना बोल सकती है तो इसको मैं इस कारी को चिखाया है तो उसको CCRT जो नई दिल्ली कलाकारों कर सम्मान देता है तो उसके तो जूनियर फेलोशिप मिल रही है दसी जार उप्रमंत जो है जो साल तक उसको कुछ सी सीखा तो इसको आगे बढ़ाए जाए जैसे जंगलों माग लग रही है तो हम उसको और आगे बढ़ाए इसको तो क्या था हमारा एक चोटा सा प्रयास बड़ा काम कर सकता है तो अपनी इस सफल्टा का श्रे आप किसे देंगे तो यह तो बहुत अच्छी बात है कि किसी ने प्रेणा दी और आपने उस पहल करी और आपको आज देश और दुनिया में लोग जानने लगे हैं इस मिशन को मन्जू क्या आप आगे कैसे देखती हैं कि अपने ब्लॉक तक सिमित देखती हैं आपने तक देखती हैं या आगे का सपना क्या है इस काम को लें चाहते हूं कि अधिक से दिख लोग करें जो महिला सब्सक्ति करण का साधन बन सके महिलाओं को रोजजार मिल सके इसमें जो महिलाएं घर में बैठी वी हैं तो इसमें मतलब बहुत सारे आगे बहुत सब्सक्राइब को रोजगार मिल सकता है और इसके लावर हम मैंने एक बुक भी लिखी इसके लिए तो इसमें लिखा था कि जो हरी प्रशाच टम्टा जो बुरुड़ा वांच में तिल पकला केंट खोला गया है तो वहां पर भी सर्म नील का पत्तर साथिक हो सकता है क्यांकि तो आपने गुरुड़ा मांच की बात करी थी हरी प्रशाच टम्टा आपने गुरुड़ा मांच और द्वरहाट में तो बहुत दूरी है आप गुरुड़ा मांच कैसे आपके दिमाग में आया आप यह जो पिरूल से बनी यानि की पिरूल को तो जबकि नाकाम समझा जाता है हमारे पहाड में इसे जो भी सामागरिया बनाते हो यह फिर आप देते कहां है इसको मार्केट कहां है हमारे पास ओररै बहुत आते हैं जैसे होटल से आते हैं और बहुत बहुत धनिवाद मन्जु जी आप हमारे साथ जुड़ी और अच्छा लगा आपसे बात कर के और आपको 2019 में जो है एक अबॉर्ड मिला था उसका अनुहों भी थोड़ा सा हमारी तमाम श्रोताओं के साथ भी साज़ा करें को अनले के डिर मेरा इंडैने कर्सित और इंडैन Carnapal था स्यांस करें से थांपला था मुझे तो ासके एस्क्यों भी नहीं पता था कि उहांपड़ाघ यही जो मेरी गुरु जीर्च अपरृर्दीशों के अपना था यह ़ई जिकाए खाहँ कृम्री इस नहीं थीकायाँ था कि अप्रभर्वाइब आपलाए किया वा था, लेकिन लाष ताइम में परिषचियां कि चैसी हो गई थी कि वो नहीं आपाई लेकिन हमने वहां पर अपना प्रदशन किया तो बिविल्न राज्यों के लोग आए हुए थे और बेस देड की लोग थे तो वहां पर हम लोग को दोस्तों समाज में मंजूर ओतेला साहज यसी कई महिलाएं हैं जो पहार को गौर्वानित करने वाली चुनिंदा बेटिया हैं और जिन्होंने विशमतम परिस्तितियों में भी रह कर भी आज इस मुकाम पे पहुची हैं मंजू जी बहुत बहुत धनिवाद आप हमारी कारिकर में जुड़े इसके लिए आपका धनिवाद